स्वागत है बच्चों आपका Self Study के इस चैनल में। तो आज की हम फोर्टीन्थ वीडियो जो Vocab की है स्टार्ट कर लेते हैं। एक बार फिर से बता देता हूँ कि हम जो Vocab कर रहे हैं वो की यानी कि Trick से कर रहे हैं। टोटल बहुत सारी Vocab है तो वो याद करनी मुश्किल हो जाती है, तो बच्चे को थोड़ा बहुत Trick की जरूरत पड़ जाती है इन Vocab को याद करने के लिए। ओके, तो हर वीडियो के अंदर हम पांच Vocab करते हैं। जिन्होंने भी वीडियो इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप लोगों को इसकी पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, तो वहां पर जाके आप ज्वाइन कर लीजिए, वहां आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। ओके, क्लियर। ये तो हुई थोड़ी बहुत प्रमोशन अपने चैनल की। ओके, स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो, फोर्टीन्थ वीडियो। और जो पहला वर्ड है वो है एपीग्राम। एपीग्राम, इसकी प्रोनाउंसिएशन हम ऐसे करेंगे, एपीग्राम। इसका मतलब होता है चुटकुला। एपीग्राम इसका मतलब होता है चुटकुला। और हम इसको याद करेंगे, जो इसकी की बनेगी वो है आपका टेलीग्राम। ये ग्राम यानी वो टेलीग्राम से कर लो, आपका, आपका टेलीग्राम, आपका टेलीग्राम। इससे हमने इसे इस की से हम इस एपिग्राम को याद करने वाले हैं। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझते हैं। जैसे एपिग्राम का मतलब क्या है, चुटकुला। इस हमने किसको किस आ, किसकी हेल्प से इसको याद किया, आपका टेलीग्राम से। ओके, अब एग्जाम्पल पे आते हैं। एग्जाम्पल में हम देखते हैं आपका, आपका टेलीग्राम, आपका टेलीग्राम सिर्फ एक चुटकुला है, यानी आ, आपके टेलीग्राम की कोई भी अहमियत नहीं है। क्लियर। तो आपका टेलीग्राम यहाँ पर आ गया, इसका की, ये की आ गई और चुटकुला यहाँ पर मीनिंग आ गया। क्लियर। यहाँ पे एपीग्राम, एपीग्राम को हमने क्या याद किया, आपका टेलीग्राम, जिसका मतलब होता है चुटकुला। ओके, फर्स्ट वर्ड की, फर्स्ट वर्ड के बाद हम चलते हैं सेकंड वर्ड की तरफ। यह है डिफ्यूज। देखो मुझे लगता है कि ये जो वर्ड है प्रोनाउंसिएशन में कहीं ना कहीं आपने सुन रखा होगा, डिफ्यूज, डिफ्यूज कर देना, जैसे होता है ना वो बम डिफ्यूज कर देते हैं, तो यहाँ पर इस वो अलग वर्ड है, उसकी प्रोनाउंसिएशन एक जैसी है। डिफ्यूज इसका मतलब होता है फैल जाना, डिफ्यूज। और हम इसको याद भी डिफ्यूज, उस बम को डिफ्यूज करने वाले से ही हम इसको याद करने वाले हैं, ठीक है, डिफ्यूज। क्लियर। तो डिफ्यूज यहाँ पर इसका मतलब है फैल जाना, और हमने याद करेंगे इस डिफ्यूज से ही, उसी प्रोनाउंसिएशन से। एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझ लेते हैं। जैसे ही बम डिफ्यूज कर दिया, बम डिफ्यूज, बम डिफ्यूज कर दिया, ये बात, ये बात फैल गई, बम डिफ्यूज कर दिया, ये बात फैल गई। तो यहाँ पर फैल गई मीनिंग आ गया, और बम डिफ्यूज या डिफ्यूज जो है यहाँ पर किया गया। क्लियर। यहाँ पे सेकंड वर्ड के बाद हम थर्ड वर्ड की तरफ चलते हैं। यह है डिक्टेट। देखो एक होता है डिक्टेटरशिप, डिक्टेटरशिप में क्या होता है, तानाशाह। ये डिक्टेट वही है, हुक्म चलाना, आदेश देना। क्लियर। एक होता है डिक्टेशन, जहां पर डिक्टेशन करते हैं आप, मैं डिक्टेट करूंगा आप लिखेंगे, तो वो वाली चीज आती है, लेकिन ये इसका मीनिंग अलग है। ओके, तो डिक्टेट, डिक्टेट का मतलब है आदेश, आदेश देना, इसको प्रोनाउंसिएशन कैसे करेंगे? डिक्टेट ऐसे। और हम इसको याद किससे करने वाले हैं? डकेत डकेत, ओके, ये थोड़ा सा गलत लिख दिया, डकेत, एक मिनट, डकेत डकेत। हम इसको डकैत से याद करेंगे। डकैत कौन होते हैं? डाकू होते हैं, डाकू होते हैं। और डाकुओं का काम क्या होता है भैया? वो आदेश ही देते रहते हैं कि भैया लाओ हमारे पास ये सामान ले आओ, तुम्हारा मतलब तुम्हें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, हम गोली मार देंगे, ऐसा ऐसा वो आदेश देते रहते हैं, अपनी चलाते रहते हैं। तो डकैत से ही हम याद करने वाले हैं। तो हम एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। डकैत, डकैत हमेशा आदेश, आदेश, आदेश देकर, आदेश देकर बात करते हैं, बात करते हैं। क्लियर यहाँ पे? तो डकैत यहाँ पर की आ गई और आदेश देना, आदेश देना यहाँ पर मीनिंग आ गया। क्लियर? डिक्टेट, डिक्टेट का मतलब होता है आदेश देना या हुक्म चलाना, दोनों ही हो सकते हैं। अगले वर्ड की तरफ चलते हैं, डिक्टम। ये है डिक्टम, ये है डिक्टम। इसका मतलब होता है कहावत, और इस डिक्टम को हम याद करेंगे डॉक्टर तुम, डॉक्टर तुम, डॉक्टर तुम। क्लियर? हम इसको याद करेंगे डॉक्टर तुम से, डॉक्टर तुम इस की से, और इसको हम एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। होता है ना, डॉक्टर, कोई डॉक्टर आपके घर पे आया और आपने उसको कहा डॉक्टर तुम इलाज करो ना, डॉक्टर तुम इलाज करो, कहावतों से कुछ नहीं होता, कहावतों, कहावतों से कुछ नहीं होता, कहावतों से कुछ नहीं होता। क्लियर यहाँ पे? तो डॉक्टर आया तुम्हारा इलाज करें, लेकिन डॉक्टर क्या कर रहा है? डॉक्टर भैया कहावतें पढ़ रहा है वहां पे। तो आपने कहा भैया डॉक्टर तुम अपना काम करो ना, कहावतों से कुछ नहीं होता। क्लियर यहाँ पे? तो ये इस डिक्टम के बाद हम चलते हैं इस वीडियो का जो लास्ट वर्ड है डिन। डिन, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन है वो है डिन। क्लियर? इसका मतलब होता है कोलाहल, शोर शराबा। और इस डिन को हम याद करेंगे दिन से। तो दिन में, दिन में, दिन में बहुत, दिन में बहुत शोर शराबा, बहुत शोर शराबा या फिर कोलाहल होता है। क्लियर यहाँ पे? तो यहाँ पर दोनों ही चीजें आ गई, दिन इसकी की आ गई और शोर शराबा यहाँ पर मीनिंग आ गया। क्लियर? यहाँ एक बार जल्दी से पांचों वर्ड्स को रिवाइज कर लेते हैं। एपीग्राम, एपीग्राम का मतलब होता है चुटकुला, और हमने इसको याद किया किससे? आपका टेलीग्राम। आपका टेलीग्राम सिर्फ एक क्या है? एक चुटकुला है। अगला जो वर्ड डिफ्यूज, डिफ्यूज का मतलब होता है फैल जाना, और इस डिफ्यूज को हमने क्या, डिफ्यूज से ही बम डिफ्यूज कर दिया और ये बात फैल गई। डिक्टेट, डिक्टेट का मतलब होता है आदेश देना या हुक्म चलाना, और हमने इस वर्ड को किया डकेट से। डकेट क्या करते हैं? हमेशा आदेश देते हैं या हुक्म चलाते हैं। डिक्टम, डिक्टम का मतलब होता है कहावत, और डिक्टम को हमने याद किया डॉक्टर तुम, डॉक्टर तुम इलाज करो, कहावतों से कुछ नहीं होता। क्लियर यहाँ पे? और जो लास्ट वर्ड हमने किया डिन, डिन का मतलब होता है कोलाहल, और डिन को हमने याद किया दिन से, और दिन में क्या होता है? बहुत शोर शराबा होता है। क्लियर? तो ये तो थे आज के पांच वर्ड। I hope so आप लोगों को ये वीडियो और ये जो पांचों वर्ड है वो अच्छे से समझ आ गए होंगे। अगर आ गए हैं तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और इससे भी कोई भी रिलेटेड अगर आपको चाहिए, किसी भी रिलेटेड इंग्लिश वीडियो, इंग्लिश से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिख देना। और इंस्टा पे, इंस्टा पे सॉरी, टेलीग्राम पे जाओ, वहाँ पर ज्वाइन करिए ग्रुप को। फेसबुक के पेज का भी लिंक आप लोगों को मिलेगा, वहाँ पर जाइए, बहुत अच्छे अच्छे मटेरियल वहाँ आप लोगों को प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं। Thank you for watching this video, मिलते हैं अगली वीडियो में।